नमस्कार गुडलक बैटलक में आप सभी का सौगत हैं आपके साथ मैं हूँ सुभोष सुंद्रियाल नए साल की आप सभी को बहुत-बहुत सुभकामना है और महालक्षमी की किरपा आप पर हमेशा बना रहे लोटरी या सट्टा खेल आज से चलन में नहीं है बलकि राचिन काल से सट्टा जैसे खेलों को खेला जा रहा है आज से सालों पहले भी इन खेलों को अलग-अलग नामों से खेला जाता रहा है लेकिन हर यूग में सट्टा या लोटरी अवेदी ही माना गया है पहले राजा मराजा अपने इंटेटेनिंट के लिए से अपने दरबारियों और मंत्रियों के साथ खेला करते थे लेकिन आज के दौर में इसे लोगों ने अपने कमाई का जरिया बना लिया है साल 2020 में जब करोना काल में सब इंडेस्ट्री नुकसान में जा रही थी लोगों के पास पैसे कमाने के विकल्प खतम होते जा रहे थे तब कोविट के दौर में एक सट्टा कारोबारी था जिसमें लोगों ने घर बैट कर ही जम कर पैसे कमाई थे हलाकि देश में सट्टा खेलना काने नुरूप से अवेद की स्रेणी में रखा गया है लेकिन आजकाल लोगों ने इसे भी डिजिटल वर्जिन में लॉंच कर दिया है जिसके बाद सट्टे के माहिर खिलाड़ी अब घर बैटे अपना एक विनिंग अंग पर दाव लगा कर करोडो रुपे जीत रहे हैं तो आईए जानते हैं कि नुई येर के पहले दिन के विनिंग अंग के क्या रहे हैं जिन पर दाव लगा कर लोग माला माल बन गए बदादे सटाय लोटरी में इंसान को आउनलाइन के माध्यम से एक लगी नंबर को चुनना होता है इन खेलों के प्रती दिन विनिंग नंबर्स की लेस्ट यानि परिणाम भी खोसित किये जाते हैं इनी नंबर्स में कई लोगों की किस्मत की चावी भी छिपी होती है कुछ लोग इसकी बदोलत अपना नाम अमीरों की लिस्ट में भी दर्ज करवाते हैं तो कुछ लोग इसमें बहुत कुछ अपना खोबी देते हैं तो बताते कि न्यूजरूम पोस्ट किसी को भी सट्टा खेलने की सला नहीं देता है, इन खेलों पर सोच समझ करें अपना पैसा नवीज करें तो गुड़ लग बेट लग में आज के लिए इतना ही, फिर मिलेगे आपसे दुबारा, तब तक आप मुझी दीजिये जादर, नमस्कार